अगें हम फिर से टॉपिक अपना कंटीनियु करते हैं आपको आपको एंपरिकल फॉम्ला में आपको लिक्कत नहीं आई होगी बट आपसे मेरे क्विस्टल रिक्वेस्ट है कि आप बहुत जादा रिसर्च नहीं करें चीजों क्योंकि यह बोर्ड वगर से पूछे जाते हैं तो आपको नॉलेज होना चाहिए चीजों कर ठीक है खाल गौर तलब बात यह है कि अब हम जो अपना टॉपिक है फिर से कंटीनियु करते हैं ठीक है तो हमने मैंने कुछ ग्षिंट लाए है और इस उन्होंग्यम्हें करेंगे यह कोषर्ण है पहला 2 Ofsad 2 Ofsad of मैटल कंटेंस 2 Ofsad of मैटल कंटेंस 2 Ofsad of मैटल कंटेंस 50% & 40 % of मैटल 50% & 40 % of मैटल 50% and 40% of metal respectively respectively if formula of first oxide is MO if formula of first oxide is MO then calculate formula of second oxide then calculate formula of second oxide ठीक है देखो बड़ा संदे बात को करना तो आपको इसी मेखर से हाला कि गवरान ही कोई जड़त नहीं है ठीक है तो फिर से वहीं element इस टाइब कुशन को आप एंबरेकर फार्मला से बना सकते हैं element ठीक है इसका परसंटेज उसके बाद ए मतलब atom number of atom ठीक है अब फार्म देखो पहला है M और दूसरा है और फोर्मला मेरा पहला कि बना दिया वा MO दिया अब समयना बात को तो पहलाम 2 oxide है जिसमें metal contain 50% मतलब इसमें okay सब 1 is to 1 का रेइट के हैं मतलब ये भी 50 है और ये भी 50 है तो 50 by M क्योंकि मुझे इसका पता नहीं हो 50 by 16 इसका मतलब ये MO होने के लिए ये दोनों value क्या होनी चाहिए equal होनी चाहिए इसको करने का तरीका समधार हमाँ है ये दोनों क्या होना चाहिए equal होना चाहिए तो मैं इसका मतलब sure है क्यों सबुड़ क्यों क्यों चाहिए M हम को तो अगर इसने मैं कितना हो जा जाएगा जाएगाँ 40 by something कितना हाता यहां क्यों संधिंग मेरा सिक्स्टीज और 60 by 16 कहने कहते हैं इसको 40 by 60 मदर 2 is 2, आप इसका रेश्यों लेलो तो इसमें चोटा वेली क्या होगा 40 by 16 16 इस छोटी होगी, 40 by 16 को divide करोगे 40 by 16 से और 60 by 16 को divide करोगे 40 by 16 से, तो यह आपको कितना देगा बंदेगा और यह कितना आजाएगा आपको 60 by 16 into 16 by 40 , this or this cancels , this or this cancels ,3 is to 2 , तो मतलब यह क्या हो जायागा , M 1 O 3 is to 2 , तो आप ऐसे लिख सकतो , M2 O 3 , 2 से multiply करें , Integer , में क्योंकि हम फॉंदां मैं इसा Integer , है इससे तो सब्सक्राइब करके हमने इस तरह तो ऐसा से छोटे-छोटे ट्विस्टिट कोशन आपको बहुत सारी मिलेंगे ठीक है ठीक है अब जो हम आते बेटा ठीक है प्रॉब्लम बेस्ट ऑन है प्रॉब्लम कारेशिट को ऑन केमिकल रिएक्शन वस्ति बात समधना प्रॉड़ा ध्यांकर से सब्सक्राइब क्या होता है थे के डाई आपको पता भी होगब इसको नहीं आता तो इसको पता होना चाहिए सब किभागतर की भ१ा का मतलब क्या होता कि एक यह जैसे ऑठ सबसर करते हैं जोंस तो कुराने ऑफिए नए पनैंके बनते समझ अपने next if kardeşim our definition it is a process it is a process in which two or more substance in which two more substance two or more substance in in which two or more substance, substance interact with each other, interact with each other, interact with each other, and form new substance where all bonds are broken, where all bonds are broken, and new bonds are formed, so I am going to say that by definition, you can understand chemical reaction, that if two or two substance react, the new substance will be broken, the old bonds are broken, the new bonds are broken, and the new bonds are formed. हो होते है, अब मैं second definition लिखवाने जारा हम हो है, मेरा chemical equation, क्या है, chemical equation, अब chemical equation क्या करता है, समझे बात को, chemical equation है, उसी reaction को अगर हम symbolic form में represent करते हो, क्या होता है, chemical equation, तो chemical equation is a symbolic form of, chemical equation is a, a symbolic form of chemical, chemical reaction, that is all chemical reaction are represented by, that is all chemical, that is all chemical reaction are represented by, chemical reaction are, represented by, chemical equation, chemical equation, by using chemical formula, by using chemical formula, by using chemical formula of reactant and product, of reactant and product, तो chemical equation क्या आता है, symbolic form of chemical reaction, और हमें पता है, जितने भी हम पढ़ते हो, हर chemical reaction को, chemical equation के form में ही, represent करते हैं, कैसे represent करें, reactant का formula लिखके, और product का formula लिखके, इस तरीके सब, chemical equation को represent करते हैं, तब हमारा next definition आता है, reactant का, आखिर reactant क्या होता है, what is reactant, ठीके, तो reactant क्या होता है, जल्दी बताओ, शायद मुझे लगता, आको पता होगा, the substance in which change is brought, and it is present in left-hand side of the chemical equation, ठीके, इस लिख देता हम, substance in which, in which change is brought, is brought, substance in which change is brought, and it is present on left-hand side of chemical, and it is present on the left-hand side of the chemical, equation, उसे कम क्या बोलते है, reactant बोलते है, next हमारा क्या रख प्रोड़क्त आता है, क्या आता है, प्रोड़क्त, ठीके, अब प्रोड़क्त के definition क्या आ जाएगी, the substance which comes into existence, right, बदर जो substance existence आता है, और यह खतम होता है, इसका existence खतम होता है, उसका existence आता है, तो ठीक है, substance which come into existence, and it is present on RHS of chemical, और कहां present होता है, right hand side of the chemical equation में present होता है, उसका हम क्या बोलता है, प्रोड़क्त बोलता है, ठीक है, आप chemical equation लिखा कैसे जाता है, chemical equation को आम ऐसे लिखता है, reactant tends to product, ठीक है, या R1 plus R2 मालता दो reactant है, और आपको दो product मिलना है, तो P1 plus P2, तो यहां तक आपको चीज़े समझ मार रहे होंगे, मैं क्या समझाना चाहरूं, किसी भी chemical equation का, main purpose क्या होता है, तो बात को समझे, किसी भी chemical equation का main purpose होता है, कि हमें new products बनाने होता है, तो किसी भी chemical equation का main, यह भी होता कि stability gain होती है, वो तो सब बात साही है, लेकिन main purpose क्या होता है, हमें एक नया product form करना होता है, ठीक है, rate and of product में number of atom balance नहीं होता है, ठीक है, तो में लिख देता हूं, chemical equation, equation in which, number of atom in both sides are not equal, number of atom in both sides are not equal, ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें, तो इसके बाद हमारा आता है, balanced chemical equation, क्या आता है, balanced chemical equation, balanced chemical equation, आपको नाम से समझ में आएगा भाईए, दोनों तरफ, right hand side of balance side, number of atom क्या रहते हैं, same रहते हैं, तो में लिख देता हूं, इसके डेफिनेशन, a chemical equation, a chemical equation, in which, number of atom, on both sides are equal, तो इस तरीकेसम, किसी भी chemical equation को balance, यान balance के तरीकेसम क्या करते हैं, define करते हैं, तो अभी तक हम ने जो question पढ़ा था, आपको में direct mole देता था, आपको weight देता था, mole निकाले था, number of atom निकालेते था, अब जो थोड़ा अच्छे level के question होंगे, उनमें आपको क्या रहा है, आपको कुछ नहीं आता है, इसलिए मानको बिल्कुल basic से संदाल है, जिसको आता है, तो well and good है एक बार revision करने में कोई हर्च नहीं है, तो example कि जैसे मैं बात कर रहा हूं, when potassium chlorate, when potassium chlorate is heated, when potassium chlorate is heated, it gives potassium chlorate and oxygen, कहने का मत्रब क्या है, कहने का मत्रब है, कहने का मत्रब है, KClO3, यह था वर्डिंग के पॉर्म में, तो क्या भूला, potassium chlorate को heat जब हम करता है, heat का सिंबल डेल्टा सा देजाब करता है, तो यह मुझे क्या देता है, KCl plus oxygen gas, यह हम इसको ऐसे भी रेप्रेजंट करते है, क्योंकि जनरली यहां, solid वगर रेप्रेजंट करना चाहिए, अच्छी बात होती है, और gas यहां तो G से भी आप डिनोट कर सकते हो, यह upward arrow से भी रेप्रेजंट करते हो, gases क्या हो जाती है, तो यह मेरा क्या था, unbalanced chemical equation है, UBE, तो इसका balance करूँगा, तो balance कैसा होगा, KClO3 solid tends to give KCl plus O2, तो यहां पर क्या हो जाएगा, twice, twice और 3, तो देख आप इस तरी के साब समझ रहे होगा, कि इस इक्वेशन क्या हो चुका है, balance होगा, तो जनरली हम कोई भी chemical equation को hit and trial methods करते हैं, तो पहले potassium, पहले oxygen को balance किया, मैंने oxygen 6 होगा है, यहां पर 6, potassium chloride, KCl2 थे, तो यहां पर 2 chemical equation को balance कर सकते हैं, ठीक है, अब दो बाते होती है, आखिर balance chemical equation से क्या पता चलते हैं, तो आखिर balance chemical equation से बहुत कुछ बाते पता चलती है, कि आखिर कोई भी substance के form में react कर रहा है, और मुझे कितने molar ratio में product मिल रहा है, आपको याद होगा, मैंने game cycle आपको पढ़ायता, आपको यह भी याद होगा, कि मैंने avocado hypothesis भी आपको पढ़ायता, तो याद होंगी आपको यह सब चीज़े, तो मैंने क्या बोला था, अगर आपको balanced chemical equation परता है, तो आप इस equation को कैसे प्रनाउस यह कैसे बोलोगे, आप ऐसे बोलोगे, जो statuometric है, इसको क्या बोलते है, इसको हम statuometric coefficient बोलते है, जो हम balancing के लिए जो number use करते है, जो integer number हम use करते हैं, उनको हम statuometric coefficient बोलते हैं, तो जनरल ही क्या होता है, इसको हम ऐसे बोलेंगे, 2 moles of KClO3 on heating gives 2 moles of KCl and 3 moles of O2, आप अगर यह gaseous reaction होता, मैं क्या बोलूँ, अगर यह gaseous reaction होता, तो जो statuometric coefficient है, वह ही इसका mole ratio भी वह जाएगा, और वह ही इसका क्या हो जाएगा volume ratio भी, तो समझना, अगर यहां पर अगर यह gaseous reaction नहीं है, तो यहां पर volume का terminology मैं use नहीं कर सकता, तो यह reaction किस form में react कर है, 2 is to 2 is to 3 के form में, हना 2 moles KClO3, 2 moles KClO3, 3 moles O2 produce करता है, तो यहां तक आपको प्यारे बच्चों सारी बाते, समझ में आ गई होगी कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ, तो इससे मुझे quantitative ratio बता चलता है कि, कौन सा सब्सांस कितने ratio में react कर रहा है, कितने ratio में perform हो रहा है, यहां तक चीज़ा आपको समझ में आ गई होगी, आपको मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है? तो आप समझो कि, आपने मुझे क्या क्या परत चलता है, तो पहले में लिख देता हूँ, नोट बनाके, ठीक है? नोट बनाके, बरेमे, तो बहला मुते, ए बाले, वैलन्स, ए बालंस , जितर चमीकल, वैलन्स जितर अपको एकwarmने लिए-पीछय जितर जितर ऑंवेश्य अक्यमिकल परता है। जितर चलती चमीकलशा बड़ाब से क्ड़ाइ़यां this balance chemistry equation gives quantitative information that in which molar ratio reactant are reacting reactant are reacting and in which molar ratio and in which molar ratio product are produced कि smaller ratio में reactant react कर रहा है और कि smaller ratio में product form हो रहा है ठीक है तो यह balanced chemical equation से मुझे यह सब चीजे पता चलती है ठीक है अब next definition आता है stycheometric coefficient stycheometric coefficient stycheometric coefficient ठीक है तो मेली करता हूँ coefficient in which coefficient in which reactants are reacting reactants are reacting and product are producing reactant are reacting and product are producing and these are always known from and these are always known from balanced chemical equation जो chemical जो coefficient हम use करते है during the balancing of chemical reaction वह coefficient मेरा क्या कराता है stycheometric coefficient मुझे पता चलता कि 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 मोल ratio में reactant react कर रहा है और कि मोल ratio में product form हो आपको लग रहा हो कि मैं चोटी चोटी बाते बता रहा हूँ विकि जरूरी है ये बहुत जरूरी है आपको चोटी बाते बता आपको ये सब चीजे नहीं बताऊंगे तो आगे कि हाई लेवल के कुश्यन नहीं बनने पूर लेises अगर reaction मेरा कैसा है gaseous reaction है तो जो स्टाइचामे Animals हो Utar जो स्टाइचामे Hart रेशियो होगा वो ही इसका क्या होगा mol रेशियो भी होगा और वो ही इसका क्या होगा क्या वालम रेशियो सब्सक्राइब और क्या है इसको मैं कैसे समझेंगा क्यों वन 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 और यह तू बैलेंस इसके मतलब यह 1 लॉफ हाइडरोजन 1 लॉफ क्लोरिंग के साथ यह करके 2 लॉफ है सब्सक्राइब करता है तो आप इस तरीके से भी करता है यह याद रखेंगे इस चीज वैलेट होगा गैसे रेक्शन विल्या आप बाकी चीजों के लिए इन चीजों को अपलाए नहीं कर सकते हो ठीक है तो हम क्या करेंगा थोड़ा बैलंसिंग करना सीखेंगे फिर बच्चों ताकि आप तो चीजों और किलियर हो जाए ठीक है ठीक है तो पहला रियक्शन है हमारा N2 प्लस H2 तेस तो गिफ नहीं सेकेंड एक्शन है हमारा C प्लस O2 C प्लस O2 तेस तो गिफ CO2 यह आपको हीट हीट हीए यह मुट से बनाना है किस से बनाना है हीट टरायल मैथड से बनाना है ठीक है तीसरा देखो अगर मैं यह से बात को समझा आप बाते में आपको यहां को समझा देना चाहिए कभी भी कोई अपने अगर ऑक्सिजन के साथ रियक कर रहा है मतलब अपको उस ऐलिमेंट को ऑक्सिजन के साथ रियक्त करवाना है अपको क्या बहुत है अब मैं क्या करता है अगर आपको मिलेगा म्गो तो कभी विप रियक्त करता है तो आप यह बात है कि ये हो जाता है उसका ऑक्साइड हो जाता है ठीक है तो पहले नहां तक चीजेश समझ भाए होंगे तो कि बात करो ठीक है आप भी बैलेंस करना है कि करके तो मैं भी बैलंस नहीं कर आ है अगर मालों एलमूनियम है यह एलमूनियम को आपको इसको भी बैलेंस करना है अगर कोई इलिमेंट है तो उसका ओक्साइड फोगा लेकिन अगर कोई कंपाउंड है तो आपको क्या फोडूस करना उसका फाइयर ऑक्सेडेशन जैसे कार्बन मोनोक्साइड है मोनोक्साइड पाइयर गजब कारवन आधा जला होगा आधा जला ऑगा तो ऑक्सिजन के साथ कंप्रीट नहीं किया प्रियाक किया और तब तो और और याद रखेगा किसी पहाइड्रोकार्वन को तो दो ही प्रिड़क्ट होता आपका सी ओर्टू होता है इसके रावा कोई प्रोट्ट नहीं होता है तो कोई मालजमारी आपको करने नहीं है ठीक है सैवन नमबर ऐसे सी थ्री को अगर आप ऑक्सिजन के साथ रियक कराते तो यह क्या बनाएगा अगें यह भी सी और इस टू ही बनाएगा बस इसके रेशियो चेंग रहें तो मैं आपको आंसर बताते जाता हूं तो प्लस थ्री एच्टू टॉइस ऑफ एनस थ्री ठीक है नाइट्रोजन दू बैलंस है प्लस और अधिक है आप ऐसे भी कर सकते हैं इसको पूरे रियक्शन को क्या कर सब्सक्राइब तो यह तो झाएगा यह तीन हो जाएगा और यह तोफिसे चान प्लस हो तू तो अगर मिंग्ध़र करुंगा यह नहीं यहां पर हो जाएकर यह तो यहां पर कितने चार तो यहां पर कितने चार यहां पर मैंने कितना कर दिया चार अब oxygen कितना हो जाएगा तीन दूनी छे अचार दस तो यह पांच तो यह मेरे क्या चुक है इस तरीके से यह चीज़े बैलंस हो चुक है ठीक है यह का हीट राइन कभी कभी क्या होता है कि आप बहुत बड़ी बड़ी डिरेक्शन को हीट राइन लुए हैं आपको टैक्निक बता रहाँ हाला कि वह मात्मयटिकल टैक्निक है बट जाओ में बैलंस को आगे बहुत तरीके से यह हें और साथ यह बड़ी बड़ी रियक्शन को बट फिराद मोंक फूंसार बणमें हमें दो ही चीज़े पढ़नी है, तो चीक है, अगर मैं बात करो बैलसिंग की, बैलसिंग, बैलसिंग, सेकिंड मैथड, और बैलसिंग, आखर इसको बैलस कैसे क्या रहा, तो समझो बात को थोड़ा, ठीक है, अगर मैंने मालू कोई प्लस H2SO4 प्लस H2SO4 tends to gain आपको क्या देगा K2SO4 प्लस F2SO4 थ्राइस प्लस MNSO4 प्लस MNSO4 प्लस H2O समझ बात को आपको यह reaction दिया है और आपको बहुत बड़ी reaction है तो आप कैसे इंचिर्यों बैलन्स करोगे तो अब यह heat and try method से तो नहीं होगा मैं करा suggestion तो यही दूँगा कि अगर जहां तक हो सके तो try करें heat and try method अगर इनके spirit भी नहीं होता है और आपको जरूरी है balance करना तो फिर आप यह method यूज़ कर सकते हो तो अब एक काम करो आप अपने मन से सब के क्या मान लो इस ट्राइचो मेंटर कोफिशन मान लो तो लैट से इसका मैंने सब एक कम बनेगे तो 6 equation बनेगी ठीक है अब आपको equation किस तरीके से बनानी है समझो बात को जैसे अगर आपको potassium के लिए potassium के लिए potassium यहां पर कितना है x ठीक है और वहां कितना है दो तो यहां मैं नहीं सकता हूँ एक्स इक्वल टू टू यह पहले को potassium के लिए ठीक है समझ मैं ठीक है अगर मैं बात करो MN की MN के लिए X और यहां के कितना हो जाएगा C और कहीं MN है और कहीं MN नहीं है तो X कितना हो जाएगा C यह दूसरा MN एक्टम के लिए बनेगा atom का बैलंस करना ठीक है अब आ जाएगा कि हौन का कैसा बैलन को यह पी यहांप किया है यहां पर और यहां पर तो y plus z y plus z किसके बराबर हो जागा y plus z बराबर हो जागा आपका 3 sulfur 3b 3b plus a plus c तो मैं लिख सकता हूँ एक a को यहां पर है plus 3b है plus 3b है और plus sulfur यहां पर है एक sulfur c के बराबर तो यह question आपको समझ मागे होंगे ठीक है अगर मैं बात करूँ करूँ तो hydrogen ते यहां पे तो 2z 2z बराबर किसके हो जाएगा hydrogen यहां पे D है और तो गहीं hydrogen नहीं है तो red से 2z बराबर 2d और oxygen के अगर आँब बात करूँ तो oxygen कितना होगा 4x plus 4y plus 4z is equal to 4a 4x plus 4x क्योंकि एक यहां यहां पे oxygen है एक यहां पे जो 4x हो जाएगा plus 4y हो जाएगा एक तो 4 के लिए और जैड़ में कितने है 4z oxygen atom है ठीक है अब यहां पर oxygen atom कितने है 4a है यहां पे plus कितना है मेरा क्यारतिय बारा 12b plus 4c plus d यह आपको equation बन रहा है इस तरीके से है ओके ओके नहों यहां तक आपको चीज़े समझ में आगेंगे अब आपके अच्छी करना क्या है आपको किसी एक variable को क्या मानना पड़ेगा बन मानना पड़ेगा और almost 99.9% केस में यह टिक काम करता रहे ठीक है आपको क्या करना को एक ऐसा आपको समझ मारा आपको उस variable को खुछ से चुनना है जिससे एक दो अपने आप क्या है कम से कम दो एक्वेशन मेरी तो अगर समझा मैं लेट एक सिक्वल टू वन माना मैं एक एक सिक्वल टू वनाना तो अगर यह कितना हो जाएगी प्लस थ्यविट कितने हो जाएगी अब समझो बात को अब आपको क्या करना है solve करना है, चलो इसको equation को solve करो, तो y equal to 2b है, ठीक है, तो y, इसमें मैं गर value put कर दो, y plus z बराबर क्या होगा, a plus 3a plus sorry, a plus sorry, my mistake, a plus 3b plus c, c के value पता है, a के value पता है, y के value कितनी put कर दो, 2b, 2b plus z tends to give, a के value कितनी, a के value, 1 by 2 plus 3b, plus c के value कितनी, 1, तो y, इधर आ जाएगा, तो z minus b is equal to कितना हो जाएगा, 3 by 2, तो equation आगो क्या है, 2 से multiply करूंगा, तो 2z minus 2b is equal to 3, तो y, equation, 1 बनेगा मेरा, अब आपको again, z minus b के form में दूसरा equation भी बनाना है, so that आपका answer अच्छे से आजाए, तो आप क्या करोगे, इसको solve करोगे, ठीक है, okay, now, अब इसको solve करिये, तो 4, अब इसको solve करता हूं, मैंसे suppose करोगे, तो z बराबर d, यहाँ समझे, क्या मिल रहा है, z equal to d मिल रहा है, ठीक है, तो अब इसमें put करता हूं, तो 4x, x की value 1, 4, 4y बराबर कितना हो जाएगा, 8b, 4y बराबर हो जाएगा मेरा, 8b, 8b लिख सकता हूं मैं, क्योंगी y equal to 2b है, तो 4y कितना होगा, 8b होगा, 4z बराबर कितना हो जाएगा, 4z बराबर मेरा हो जाएगा, 4d, 4d हो जाता है, ठीक है, अगेन मेरा क्या आ रहा है, 4a, 4a की value कितनी है, 1 by 2, तो a की value हो जाएगी, 4a, 2 value हो जाएगी, प्लस 2b हो जाएगा, प्लस, अच्छा, z को मैं z के form में लिखता हूं, let it be, 4z भी लिखता हूं, ठीक है, जाने दो, 4z ही लिखता हूं, 12b को as it is, 12b लिखा, 4c, c के value कितनी है, 1, तो ये प्लस 4 हो जाएगा, और d के value as it is में क्या लिख रहा हूं, d को z के बराबर पूट का दे रहा हूं, तो d बराबर क्या हो जाएगा, z, अब ये equation कैसा मनेगा, 4 of 4 तो क्या हो चुका होगा, तो 4 of 4 cancel हो चुका हो तो 4z, 4z मतलब 4 minus z कितना हो जाएगा, 3z, 3z, 3z और minus 4b, 3z minus 4b is equal to 2, तो ये equation बना, और ये equation आपको बनना, 2z minus 2b is equal to 3, तो यहाँ से जब आप equation solve करते हो, तो मैं direct आप लिख दरह में solve नहीं करा, इस equation तो आपकर सकते, z बराबर किता हैगा, 4 आपकर, z बराबर किता हैगा 4, z 4 आजाएगा, तो 4 to the 8, 8 minus 3, 5, तो b के value किती है जाएगी, 5 by 2, b के value अगर आपको 5 by 2 आ रही है, तो d की, z बराबर 4 है, तो d बराबर किता हैगा, 4, तो 3 variable, से कितने variable, x, y, z, 2, b, तो b के value कितने है, 2 into 5 by 2, और इंकर तो 5, तब आपको सारी equation पता चले गए, सारे variable पता चले गए, value पड करें, x के value आपने कितने मानी, 1, तो k m n of 4, equation लिख देता हमें, k m n of 4, plus f e s of 4, plus h 2 s of 4, f e s of 4, plus h 2 s of 4, tends to give, k 2 s of 4, k 2 s of 4, plus f e 2 s of 4, thrice, plus m n s of 4, plus h 2 o, अब x के value मैंने क्या लिखे, x के value मैंने कितने निका ली, 1 निका ली, y के value मैंने कितने निका ली, 5 निका ली, z के value कितने निका ली, 4 निका ली, a के value कितने निका ली, 1 by 2 निकाली, B के वैल्यू मैंने कितने निकाली, B के वैल्यू मैंने 5 by 2 निकाली, और C के वैल्यू मैंने कितने निकाली, C के वैल्यू 1 निकाली, और D के वैल्यू मैंने कितने निकाली, D के वैल्यू 4 निकाली, आप क्योंकि मुझे इंतिजान में रखना तो मैं क्या करता होगा इसको 2 से 1 इसको 2 से 10 यह जाईगा ऑफ इंपलेंकर D flick क्या कर सकते हो सॉल कर सकते हैं तो नाथ एक पहले बरच आपको समझ माएं गतना है और एम यहाँ पे कितना दो यहाँ पई तर आमेन बैलेंसे पंद्रा सत्रा अच्छा पंद्रा दो सत्रा और यहां पर इस तरीके सब चेक कर सकते हैं यह पूरे के पूरे के हल चुक्या मेरे बैलेस हो चुक्या ठीक है होती है ठीक है क्योंकि फिजिकल केमेस्ट्री केमेस्ट्री में सब्सक्राइब स्कूरिन टॉपिक माना जाता है ठीक है आपको बैलेंस करना है ठीक है बैलेंस एफीटू एस्ट्री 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 सब्सक्राइब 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 अब आध सबस्क्राइब सब्सक्राइब तो मैं यहाँ क्या कर सकता हूँ तो यहाँ पे मैं कर सकता हूँ जैड के वैलू निकाल हो तो Y प्लस 2 Z बराबर क्या हो जाएगा 3 A के वैलू कितनी है जाएगा 1 बाइ 2 Y के वैलू मैंने कितनी निकाल लिए 3 बाइ 2 प्लस 2 Z तो Z बराबर कितना हो जाएगा 3 by 2 तो 2 से मैं मुल्टिप्लाइब कर देता हूँ तो Z बराबर क्यों हो जाएगा 3 by 2 minus 3 by 4 तो ही कितना हो जाएगा Z के वेल्यू मेरे साथ से यहां से आजाती है Z के वेल्यू आजाएगा 3 by 2 जाएगा 3 by 2 तो बस अब कुछ नहीं है वेल्यू पूट करीए अंसर आजाएगा तो X के वेल्यू अब FES 2 O 3 को में क्या लिख सकता हूँ X के जाएगा क्या लिख सकता हूँ 1 तो F2 S3 X के वेल्यू 1 आजाएगी Y के वेल्यू होने कितना निकाली 3 by 4 3 by 4 H2O PLUS O2 के वेल्यू Z के वेल्यू कितनी आएगी Z के वेल्यू आएगी 3 by 2 3 by 2 O2 Tens to give Tens to give A के वेल्यू कितनी हो जाएगी 1 by 2 FV OH 3 PLUS B के वेल्यू तितनी हो जाएगी 3S अगर में क्या करता हूं फोर से मॉटिप्लाय कर दूंगा तो आपको इंटीजर में चला जाएगा वह उससे भी कर सकते हैं तो कोई बढ़ी बात नहीं है इनमें चीजों में ठीक है अब जो हम बेटा अब यहां से आपका क्या होगा मोल कॉनसर चालो होगा अब तक हमने जो पढ़ा तो वह क्या था सिंपल मोल निकालना अब केमिकल रियक्शन दिया रहेगा तो चीज़ें आपसे कैसे पूछेगा इसने में इतने सारी आपको बेसिक चीज़ें बेसिक इंफॉर्मेशन आपको कवर करी है ठीक है अब हम चलते हैं में चीजों की तरफ अब बात हो रहे हैं इंटर्प्रेटेशन आप इंटर्प्रेटेशन आप इंटर्प्रेशन आपको का बोलते हैं निन्हां चीजों की अब कहि हने हैं आपको कीजों क्या प्लेशन कि यहां तक चालिए प्रभर्च आपको चीजे समझ में आएंगे आपको मैं क्या संजाना चाहरा हूं इसमार सबसे पहला जो आता है वह क्या आता है मोल आनलीसिस मोल आनलीसिस मोल मोल आनलीसिस आला कि आप जानते होगे बस नाम में थोड़ा डिफरेंट है कौम में इतना मोल रियक्षन का बात करें कि यह रही ऐता है 2KCLO 3 kcal plus twice of O2 क्या होगा कि two more kcl o3 react करके क्या बना रहे है two more kcl और three more ओर तो इसे के equation के format कैसे लिखोगे n ka n kcl o3 का मत्रब क्या मोल्स of kcl o3 उसको डिवाइड कर दो तू से यह किसके बरावर होगा मोल्स of kcl इसका स्ट्राइट जो इसके स्ट्राइट इसके स्ट्राइट कर दिज è इतना ही होता इसमें बाते हाले कुछ बहुत ज्यादा पुछ है नहीं सब चीज़ों को समझाता हूँ तो आपको ज्यादा बैटर समझ माइंगे ठीक है calculate moles of KCl and O2, calculate moles of KCl and O2 produced when 367.5 gram of KCl O3, KCl O3 and Kp. मान लोगर यह कोशन दिया आपको इस form में, ठीक है? अब यह सब कोशन है, calculate moles, calculate, अब उनी बेसिक्स को आपको यहाँ apply करना है. तो आपको करना सबसे पहले क्या होगा कभी भी इस ताइल पर कोशन आते हैं, यह chemical based पर जो कोशन आएगा, मेरी बात दिमाग लिएन से कुलना, पहले आपको क्या लिखना होगा? सबसे फर्स स्टेप आपको उसका skeleton reaction लिखना होगा. तो बोली रखा है, KCL O3 जब react करता है, तो यह क्या देता है? आपको KCL plus O2, तो यहाद अपना, अभी मैं case 1 करवा रहा हूँ, case 1 कौन सा? यह मैं आपको करवा रहा हूँ, यह पहले में लिख देता हूँ, sorry, यहाँ पर मुझे लिखना चाहिए यहाँ पर लिख देना, case 1 है SR, SR मतलब single reactant का case में ले रहा हूँ, अभी जो भी questions में कराऊंगा, वहाँ पर reactant आपको एक ही मिलेगा, तो उसी पर बेस जब भी सारे questions कराऊंगा, तो आपको पहले chemical equation में आपको क्या करना, जब भी step को question आएंगे, तो पहली बार आप पहले chemical equation में जो इसका main chemical equation होता, बो इसके intent, उसके बाद balance कर लो, यह balance है कर देख लो तो नहीं balance हो गया, अब case पर चानलो, तो यह case मेरा कौन सा है, single reactant का case है, क्या है मेरा, single reactant है, अब information उसने क्या दिया, 367.5 gram of case से लो कि तो 367.5 gram, अब हमेशा यहां लगना, हमेशा क्यों कि आप क्या कर रहा हो, chemical equation को try to solve in the form of moles only, तो आपको जो भी information गिया जाएगा, यहां हो सकता, वो gram देदेगा, यहां हो सकता, वो atom देदे, यहां हो सकता, molecule देदे, इसलिए मैंने आपको इतना basic से पढ़ाया था कि आपको moles निकान ले आना चाहिए, क्योंकि कहानी की सुर्वात हमेशा heroes होती है बटा, और इस क कहानी का hero कौन सा है, mole है, आपका कहानी का hero ही mole है, तो आपको में फंडा क्या होगा, आपको सिर्व मोल निकान ले आना चाहिए, तो gram को आप किसी भी weight को मोल में कैसे convert करते हो, आप इसके molecular weight से divide कर गया, और इसके molecular weight जो मेरा है साब चाहता है, वो 122.5 आता है, तो यह अपर is equal to, आपको किसके information के बारे पूछे, KCL और O3, तो इसको आचा करतो, N of KCL divided by 2, तो 2 or 2 cancel, तो moles of KCL भी कितना आएगा, 3 आएगा, ठीक है, उसे moles of KCL पूछा है, ठीक है, अगें, 3 by 2 किसके बराबर होगा, यही 3 by 2 किसके बराबर होगा, और तो कि आप यह लिखो, यह लिखो तो 3 by 2 किसके बराबर होगा, moles of O2 divided by 3, तो यह कितना होगा, moles of O2 बराबर कितना होगा, 9 by 2, आप ऐसे भी कर सकते हो, इसमें कोई दो राए के बाद नहीं है, तो यहां तक चीज़ा आपको क्या और चीखनेंगे, समझ मेंदा चीख होगी, ठीक है, मैं समान के चल दाँ, ठी समझो, अब ऐसे समझो, आप इसको किस तरीके सा, और यह को बेसिक मैथड हुआ, यहां पर मैं अपना टेक्निक बताता हो, समझो, यह किस रेशियो में है, कर रहा है, 2 इसको 2 इसको 3 के रेशियो में है, मतलब इन दोनों का रेशियो होगा बराबर और यह इसका होगा, 3 by 2 अगर आप इस रेक्शन को 2 इसको 2 इसको 3 इसको 3 इसको 3, अगर यह इसको 3 मोल्स है, तो इसके भी मोल्स कितने होगे, क्योकिन का रेशियो बराबर होगा, यह कितने मोल्स के बराबर होगा, यह कितने मोल्स के बराबर होगा, यह इनके 1 by 2 मोल्स के बराबर होगा, जो भी म तो ज्यादा बेटर आपको इतना करने की ज़रा नहीं है, ठीक है, टेक वाल कोशेंग करते, calculate volume of CO2, calculate volume of CO2, gas in liter, gas in liter, gas in liter, produced at STP, produced at STP, produced at STP, by heating, by heating 25 gram of CO3, कुछ नहीं, तो आपको सबसे पहले funda क्या होगा, सबसे पहले funda जल्जी से बोलो, करता है, तो आपको दिया हुआ, CO2 gas बन रहा है, तो CO2 लिख लो, बचे का क्या, है, CAO, यह basic chemical action, आप 10 से पढ़ता है, रुक्या है, एक सम बैलास है, बिल्कुल बैल से करने की जुरत नहीं है, अब उसने यहां पर क्या दिया हुआ, सबसे लिखते हों, अब देखो, इसमें और क्या कुछ आप सकता है, इस अपूछ सकता है, इस आप सकता है, इसमें बैलास की तो अगर आपको कहाणी का hero पता है, moors आपको पता है, तो भाई हीरो पी मिलेगी, विलन भी मिलेगा, उसका पापा मिले अचा भी मिलेगा, उसका मामा सब मिलेंगे, तो what is the moral of the story? Moral of the story यह होगा, हर चीज का आपको case में convert करना होगा, moors में convert गोना, एक बाति सारी कोशन बना सकते हों तो कुछ कोशन है से और आपको समझ में इस तरीके से कि कि टिके ने पुशेन आमारा what mass of oxygen will produce, what mass of oxygen will be required to react completely with one gram of calcium with one gram of calcium also find out mass of oxygen. यह कोशन थोड़ा सेकिंड केस का है ठीक है लेकिन मैं यह मान के चलों कि आप यह कुशन करों ठीक है इसे के सब्सक्राइब करें का ठीक है, एसेंपल ऑफ के स्लोब और चलों कि यह कौंपोज, एसेंपल अप के सीलोथी ओन, वों मिकमें वन, ऐसेंप़ ओन, और ओन, इसेंपल और KCl-2 A K E K K E K E E K K E K E K K E E ठीक है, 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 ठीक है यह निट वाले बच्चे इस क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं कोई वेशु नहीं है यह बागी दिया आपको सब को अटेम कर दो है ठीक है वन लीटा रॉप मिक्चर अफ सी यो वन लीटा रॉप मिक्चर अफ सी योफ कि वास पास थूरू रेड्ड होग को वास वास प्रणिप्र ह् पो ницу प्रणिव、 प्रणिव लुटप्र है्bold वर्रणिव। कि अए गाट प्रण वर्णिव , ह् वट पूझा कर sì य सिसे ली pan Scottish D और प्यश्य था पांगिंग जो और प्यश्य था यह जा है में भी को बाखन लेकर बाखने के लिए? आप वार्ल्यूम और सी ओ इन जा ओर इसनल इसट अधिक टेक्ट वेखो यह कुश्चन में थोड़ा ताइम एक्सेद हो रहा है तो यह कुश्चन में आपको क्या दे रहा हूं बेटा होंबग दे रहा हूं आपको यह कुश्चन अटाइम करने मुझे आपको यह आंसर वाटसब करना होगा ठीक है आपको क्योंकि एक घंटे का टाइम मिलेगा भी तो आपको इसके हमबग करके तुरंत आपको कुश्चन सौल्व करके मुझे वाटसब करना पड़ा इन किस नहीं बता है घबरानी पहले छुछ से आप करें है आप साथ चीजों को रिवाइस करें हो तोरली तो यह तो इस आप वह अपको आए ना आए लेकिन एक आदत जरू डाली हम चीजों को ठीक है नहीं आएगा तो बेटा मैं तो बताँ गोई बता है पहले आप तुछसे कोशिच करें इसको झाल झाल